पूरे दिन आपको किन-किन संघर्षू से गुजरना पड़ेगा, साथ ही किन उपाईउं को करके आप परिशानियों से छुटकारा पासकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास शो और जानते हैं आपका आज का राशी फल क्या रहीगा मेश राशी, आज का दिन बिजनस में किसी नए प्रोजेक्ट पर काम करनी के लिए रहेगा विदेशों से व्यापार कर रही लोगों को कोई खुश खबरी सुननी को मिल सकती है आपके किसी आदत को लेकर परिवार के सदसे परिशान रहेंगे उपाई मंगलबार के दिन हनमान जी को चूला जड़ाए व्रिशव राशी, आज का दिन खुश नुमा रहने वाला है क्योंकि आप यदि नौकरी में कोई बदलाव लाना चाहते हैं तो बो कर सकते हैं आपको कुछ तनाव, रहनी के कारण आपके सुभाव में चिर्चिड़ापन बना रहेगा स्वास से कुले कर आप कोई लापरवाही ना बढ़ते उपाई प्रति दिन स्वटिक से बने शिवलिंग के पूजा तथा रुद्राष्टिकम का पाठ करे मिथुन राशी, आज के दिन किसी कानूनी मामले में अच्छा रहने वाला है आप कारिक शित्र में अपने कामों से एक नई पहचान बनाएंगे आपको किसी से कोई सला नहीं लेनी है उपाए, प्रति दिन गड़पती को दूरवा चढ़ा कर गड़पती अथर्व शीर्ष का पाठ करे आज का दिन किसी वाद विवात को लेकर सावधान रहनी के लिए रहेगा आप किसी बड़े काम की योजना बना सकते हैं जो आप के लिए अच्छी रहेगी बैंकिक शेत्रों में कारेरत लोगों को किसी नई स्कीम का पता चल सकता है उपाए, प्रति दिन शिवलिंग पर जल चढ़ा कर रुद्राक्ष की माला से ओम नवह शिवाय मंत्र की एक माला जब जरूर करें सिंग राशी, आज कर दिन आपके लिए प्रॉपर्टी के मामले में अच्छा रहने वाला है आपकर यदि किसी प्रॉपर्टी को लेकर लड़ाई जगडा चल रहा था तो वो भी सुलज सकता है आप अपने परिवार के सदस्यों से यदि कोई मदद मागेंगे तो वो भी आपको मिलने की संभावना है उपाए, प्रति दिन भगवान श्री लक्षमी नारायन की पूजा में श्री विश्नु सहस्त्र नाम का पाट करें कन्या राशी, अपने कामू को लेकर योजना बना कर आगे बढ़ना होगा आप अपनी आय और व्याय पर पूरा ध्यान दे यदि परिबार में किसी संपत्ति को लेकर मन मुटाओं चल रहा था तो वो भी दूर होगा उपाए, प्रति दिन तुलसी जी की सेवा तथा स्री हरी विश्नु की पूजा में नारायन कवच का पाट करें तुला राशी, आज का दिन बिजनिस में किसी बड़े लेन देन को बहुती सोच विचार करके तैकरना रहेगा वहीं आपको अपनी स्वास से पर पूरा ध्यान देने की आवश्रक्ता है आपको किसी काम को लेकर अपनी संतान से राय लेनी पड़ सकते है उपाए, प्रति दिन शीयंत्र के पूजा एवं शी सूक्त का पाट करें रिशिक राशी, आज का दिन किसी विशेश काम को करने के लिए रहेगा आपकी कुछ रसूखदार लोगों से मुलाकात होगी आपकी आर्थिक सेती पहले से बहतर रहेगी उपाए, प्रति दिन हनमान जी की पूजा में शी सुन्दर कान का पाट करें धनू राशी, आज का दिन सामाजिक शेत्रों में कारिरत लेने के लिए अच्छा रहने बाला है आपकी उपर कारिशेत्र में जिम्मेदारियां अधिक रहेंगी जिस कारण आप परिशान रहेंगे बैंकिंग शित्रों में कारेरत लोगों को कोई प्रमोशन मिल सकता है उपाई प्रति दिन भगवान श्रीविष्णु को तुलसी और गुड का भोग लगा कर श्रीविष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें मकर राशी आज का दिन बाकी कल का दिनों के तुलना में बहतर रहने वाला है बिजनेस की किसी योजना को लेकर सावधान रहें कोई पुराना रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है उपाई प्रति दिन हनमान जी की पूजा में बजरंग बान का पाठ करें कुम्भ राशी आज का दिन सोच समझ कर कामू को पूरा करने के लिए रहेगा आप यदि कहीं जाने की तयारी कर रहे हैं तो उसमें सावधानी बढ़तें वाहन की अकस्मात खरावी के कारण आपका धन खर्च बढ़ेगा उपाए प्रति दिन हन्वान जी की पूजा में चालीसा का साथ बार पाठ करें मीन राशी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है आपको अपने कामू को पूरा करने में धन की कमी के कारण कुछ समस्याए आएंगे आपके हाँ से कोई नौकरी से संब्धित बड़ा ओर्डर निकल सकता है उपाए प्रति दिन भग्मान शिवलिंग पर जल और बेल पत्र चढ़ा कर रुद्राश्टिकम का पाठ करें जाहिर है आज की समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राजशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राजशी उनके लिए कारगर भी साबित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दिनचर्या को जान सके खेर आज के राजशी फल में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सीरियूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाँ